Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे borides. Borides isopoly acid and heteropoly acid का एक अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे पहले मैंने isopoly एसिड और Heteropoly एसिड का जो है बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट समझा चुका हूँ। साथ ही हमने सिलिकेट्स जो है कंप्लीट डिस्कशन कर चुका हूँ, तो आप प्लीज़ उस वीडियो को पहले जाके देख सकते हैं। आपको प्ले लिस्ट का लिंक आई बटन में मिल जाएगा। तो बोराइड्स एक्चुअली क्या है, देखिए INORGANIC CHEMISTRY का जो आपके Semester Exams के पॉइंट ऑफ व्यू से एक नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चंस में आ सकता है। इसमें हम इसका प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज़ देखेंगे और सिंपल सा इसका डेफिनेशन देखेंगे। तो एक्चुअली बोराइड्स क्या होता है, अब borides is a compound between boron and a less electronegative element, for example silicon borides S I B three and S I B six. ठीक है, बोराइड्स का क्या है, एक कंपाउंड बिटवीन बोरोन और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एलिमेंट। एग्जाम्पल के लिए सिलिकॉन बोराइड्स जो होता है S I B three and S I B six जो होता है, सिंपल सा हमारा इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रोनेगेटिव लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जैसे कि सिलिकॉन बोराइड्स और बोरा बोरोन दोनों का जो मिलकर जो कंपाउंड बनता है उसको बोराइड्स कहते हैं। The borides are a very large group of compound that are generally high melting and are covalent more than ionic in nature. Borides क्या होता है, बहुत ही लार्ज ग्रुप होता है, कंपाउंड का एक बहुत लार्ज ग्रुप है। ये जनरली जो है इसका गलनांक जो होता है, मेल्टिंग पॉइंट जो है बहुत हाई होता है and are covalent more than ionic in nature. ये जो है सहसंयोजक जो अपने प्रदर्शित करते हैं, अपना नेचर सहसंयोजक प्रदर्शित करते हैं, आयनिक नेचर से ज़्यादा सहसंयोजक प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, ये सिंपल सा इसका आप डेफिनेशन दे सकते हैं। बोराइड्स कंपाउंड एक कंपाउंड्स है जो कि बोरोन और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव जैसे कि सिलिकॉन बोराइड्स से मिलकर बने हुए होते हैं, कंपाउंड है। और ये जो है इनका ये जो एक लार्ज का ग्रुप है कंपाउंड्स का, जो कि जिनका गलनांक जो है बहुत कम होता है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है और कोवलेंट होता है, आयनिक से ज़्यादा कोवलेंट होता है। ठीक है, इसका सिंपल सा आप इसका दे सकते हैं। उसके बाद जो है हम इसका प्रिपरेशन देखेंगे। प्रिपरेशन भी बहुत ईजी है। Borides are the produce by melting और sintering metals which boron depending on the ratio of metal boron, the result can be very rich in boron. ठीक है, बोराइड्स क्या होता है, आर मेल्टिंग या फिर सिनेटरिंग क्या, क्या आता है, मेल्टिंग किया जाता है, इसे गल, गलाया जाता है मेटल्स को बोरोन के साथ। ठीक है, किसी भी मेटल्स को बोरोन के साथ गलाया जाता है तो हमारा बोराइड्स प्राप्त होता है। डिपेंडिंग, ये डिपेंड करता है कि रेशियो क्या है, मेटल और बोरोन का रेशियो क्या है, उस हिसाब से हमको इसका क्वालिटी अच्छा बोराइड्स प्राप्त हो गया, घटिया बोराइड्स प्राप्त होगा, उसके रेशियो पर बहुत डिपेंड करता है। जैसे कि हमने मान लो पचास परसेंट मेटल मिला है, पचास परसेंट बोरोन मिला है, तो हम हमें अलग क्वालिटी का बोरा, बोराइड्स मिलेगा। अगर हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट मेटल मिला है, बोरोन हमने 75 परसेंट मिला है तो हमें अलग क्वालिटी का बोराइड्स मिलेगा। तो इस प्रकार से ये जो है इसके रेशियो पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। The result can be very rich in boron, ठीक है। अगर हम बोरोन आ, हाँ देखिए किसी भी मेटल को बोरोन के साथ ही हमको आ, जो है मेल्टिंग करके बोराइड्स बनाया जाता है, अलग के साथ भी किया जा सकता है, लेकिन जो है रिजल्ट हमारा बहुत अच्छा प्राप्त होता है अगर बोरोन के साथ किसी मेटल को जो है हम आ, मेल्ट करते हैं तो हमको अच्छा बोराइड्स प्राप्त होता है। बस सिंपल सा इसका प्रॉपर्टी प्रिपरेशन है। एक्चुअली आपको ये तीन या चार नंबर में पूछेगा तो आप इतना लिख देंगे तो आपको डेफिनेटली अच्छा मार्क्स मिलेगा। इसका प्रॉपर्टीज़ है, borides display excellent mechanical properties, they are electro ordinary hard making them the perfect material for steel hardening, ठीक है। ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा इसका जो यांत्रिक प्रॉपर्टी जो है इसकी बहुत एक्सीलेंट यांत्रिक प्रॉपर्टी प्रॉपर्टीज होते हैं। They are extraordinary hard making, किसी भी मेटल को जो है मतलब किसी भी पदार्थ को या किसी भी जैसे कि स्टील है हमारा, अगर उसको बनाते हैं तो हार्ड मेकिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है बोराइड्स का। Then the perfect material for steel hardening, ठीक है। ये जो है हार्ड मेकिंग के लिए यूज़ किया जाता है। तो स्टील हार्डनिंग, स्टील को जो है हार्डनेस प्राप्त करने के लिए जो है हम बोराइड्स का प्राप्त बोराइड्स का उपयोग करते हैं और इसका प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज़ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ किया जाता है और बहुत ही एक्सीलेंट मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ प्रदर्शित करता है। बस यही है बोराइड्स, isopoly heteropoly एसिड का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है। आई होप कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में आपको नोट्स बनाने में आपके लिए हेल्पफुल हुआ हो और साथ ही साथ आपके सेमेस्टर एग्जाम में हेल्पफुल हो सके। ये MSc सेकेंड सेमेस्टर एक्चुअली हर एक यूनिवर्सिटी का जो है सिलेबस थोड़ा डिफरेंट होता है, तो आपको किसी न किसी आ, तो आपके सेमेस्टर में मिल जाएगा। तो आई होप कि आपके लिए यूज़फुल हुआ हो। अगर यूज़फुल हुआ हो तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.